बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। प्यारे बच्चों, आज हमारा जमात nursery की उर्दू का तीसरा ऑनलाइन लेक्चर है। नन्हे उर्दूदान, सफ़ा नंबर 102, हरूफ की कहानियाँ, सफ़ा नंबर 38। प्यारे बच्चों, सब बच्चे अपनी किताब का किताब नन्हे उर्दूदान का सफ़ा नंबर 102 खोलें। प्यारे बच्चों, आज हम नून और हे की छोटी शक्ल लिखना सीखेंगे। नून से जो लफ्ज़ बनता है वो क्या है? नून नारियल। सब बच्चे मेरे साथ पढ़े, नून नारियल। तो अब हम नून की छोटी शक्ल लिखते हैं। सब बच्चे मेरे साथ लिखें नून की छोटी शक्ल इस तरह। सब बच्चों ने लिखनी है नून की छोटी शक्ल, ठीक है। इसी के साथ अब हम हे की छोटी शक्ल लिखना सीखते हैं। हे से जो लफ्ज़ जो बनता है वो है हे हाथ। सब सब बच्चे मेरे साथ पढ़ें, हे हाथ। इसी तरह नून और हे से बहुत से लफ्ज़ बनते हैं। अब हम हे की छोटी शक्ल लिखना सीखते हैं, हे। ठीक है बच्चों, इस तरह आप सब ने मेरे साथ लिखना है हे की छोटी शक्ल। ठीक है बच्चों, नून की छोटी शक्ल, हे की छोटी शक्ल। आपने नून और हे की छोटी शक्ल की प्रैक्टिस करनी है। प्यारे बच्चों, अब आप सब अपनी किताब हरूफ की कहानियाँ का सफ़ा नंबर 38 खोलें। प्यारे बच्चों, जैसे हमने आज नन्हे उर्दूदान की किताब में नून की छोटी शक्ल लिखना सीखी, अब हम नून से पढ़ेंगे कौन से लफ्ज़ बनते हैं। नून नदी, नून नाखून। सब बच्चे मेरे साथ पढ़ें, नून नदी, नून नाखून। मगरमच्छ ने नदी से मुंह निकाला और लोमड़ी को निगल लिया। सब बच्चे मेरे साथ दोबारा पढ़ें, नून नदी, नून नाखून। मगरमच्छ ने नदी से मुंह निकाला और लोमड़ी को निगल लिया। ठीक है बच्चों। प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा। अपना ख्याल रखें, दूसरों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।